नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं अमृत उपाध्याय। आइए जल्दी से देखते हैं आज की हेडलाइंस क्या हैं। 8 December को मना Sark Chater Day. दक्षिण एशिया में अहम है सार्क, काठमांडू में है मुख्यालय। भारतीय एयरटेल और मेटा आए साथ, टू पर्ल अफ्रीका में करेंगे निवेश, बढ़ेगी इंटरनेट कनेक्टिविटी। और काली मिट्टी पर जारी की एफएओ ने रिपोर्ट, गुणवत्ता में आ रही कमी, दक्कन के पठार में मिलती है काली मिट्टी। चलिए खबरों की शुरुआत करें, उससे पहले एक बार फिर दोहरा दूं आपको कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 Telegram channel पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है। आइए खबर शुरू करें। 8 December को सार्क यानी South Asian Association for Regional Cooperation के चार्टर डे के तौर पर मनाया जाता है। 8 December 1985 को सार्क के चार्टर पर ढाका में हस्ताक्षर किए गए थे। सार्क एक अंतर सरकारी संगठन है। इसका गठन बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका ने दक्षिण एशिया में आर्थिक समृद्धि के मकसद से किया था। अफगानिस्तान सार्क में आठवें सदस्य के तौर पर शामिल हुआ था। नवंबर 2005 में आयोजित हुई 13वीं Sark Summit में अफगानिस्तान की सदस्यता को मंजूरी दी गई। अफगानिस्तान सार्क में आधिकारिक तौर पर साल 2007 में आयोजित हुई 14वीं Sark Summit में शामिल हुआ। सार्क का सचिवालय साल उन्नीस सौ सत्तासी में नेपाल के काठमांडू में बनाया गया। सार्क की अंतिम बैठक साल 2014 में काठमांडू में आयोजित हुई। इतने सालों में सार्क की कोई बैठक आयोजित न होने के चलते इसे विशेषज्ञों द्वारा प्रैक्टिकली डेड बताया जा रहा है। आपको बता दें कि पूरे दक्षिण एशिया तक पहुंच रखने वाला सार्क एकमात्र अंतर सरकारी संगठन है। इस प्लेटफॉर्म के जरिए भारत इस क्षेत्र में अपने हित पूरे कर सकता है। संसद का शीतकालीन सत्र शुरू हो गया है। उपराष्ट्रपति Jagdip Dhankhad ने राज्यसभा की अध्यक्षता की। गौरतलब है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। इस मौके पर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के एनजेएसी पर दिए गए 2015 के फैसले पर सवाल उठाया। उनके मुताबिक ये संसद की संप्रभुता को सीमित करता है, साथ ही लोगों के मैंडेट का भी अपमान है। संसद जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों से बनती है। संसद के द्वारा लाए गए कानून को निरस्त करना जनता के फैसले को निरस्त करना है। आपको बता दें कि वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में कॉलेजियम प्रणाली प्रचलित है, जो कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों के अपॉइंटमेंट्स और ट्रांसफर से संबंधित निर्णय लेती है। इसकी जगह साल 2014 में 99वें संविधान संशोधन अधिनियम के जरिए नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन गठित किया गया था। इसे फोर्थ जजेस केस 2015 के जरिए सुप्रीम कोर्ट ने निरस्त कर दिया था। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2019 में पूछे गए सवाल पर गौर करिए।
सवाल पूछा गया था कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा लाए गए एक अनुच्छेद ने प्रधानमंत्री के निर्वाचन को न्यायिक पुनर्विलोकन से परे कर दिया। दूसरा कथन था, भारत के संविधान के निन्यानवेवें संशोधन को भारत के उच्चतम न्यायालय ने अभिखंडित कर दिया क्योंकि यह न्यायपालिका की स्वतंत्रता का अतिक्रमण करता था। और पूछा गया था कि उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न ही दो। एफएओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने global status of black soil नाम से रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के मुताबिक काली मिट्टी पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। काली मिट्टी को वैश्विक खाद्य व्यवस्था में बहुत अहम माना जाता है, लेकिन ये मिट्टी अपना सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन खोती जा रही है। रिपोर्ट में इसके लिए लैंड यूज चेंज, असतत प्रबंधन और एग्रोकेमिकल्स के बढ़ते प्रयोग को जिम्मेदार माना गया है। गौरतलब है कि काली मिट्टी को बेहद उपजाऊ माना जाता है क्योंकि इनमें नमी को लंबे वक्त तक स्टोर करने की क्षमता होती है। काली मिट्टी को जलवायु परिवर्तन से निपटने के समाधान के तौर पर भी देखा जाता है। दरअसल काली मिट्टी वैश्विक स्तर पर सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन का 8.2% स्टोर करती है, जबकि वैश्विक मिट्टी में इसका हिस्सा 5.6% है। मिट्टी वायुमंडल से कार्बन हटाकर सॉइल ऑर्गेनिक मैटर में स्टोर करती है। इसे कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कहा जाता है। इसे मानव जनित जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए एक समाधान के तौर पर देखते हैं। भारत में काली मिट्टी दक्कन के पठार के अधिकांश हिस्सों में पाई जाती है। इसमें महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के कुछ भाग शामिल हैं। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी और कपास वाली काली मिट्टी भी कहा जाता है। काली मिट्टी में चूना, लौह, मैग्नीशिया और एल्यूमिना के तत्व काफी मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें पोटाश भी पाया जाता है, लेकिन फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव पदार्थों की इसमें कमी पाई जाती है। भारतीय एयरटेल ने फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा के साथ हाथ मिलाने की घोषणा की है। दोनों कंपनी साथ मिलकर ग्लोबल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश करेंगी। इसके तहत to Africa Pearl sub sea cable को एक्सटेंड करने का प्लान है। टू अफ्रीका पर्ल दुनिया के सबसे लंबे सब सी केबल सिस्टम में से एक है। इसके तहत अफ्रीका, एशिया और यूरोप के देशों तक कनेक्टिविटी पहुंचाने का काम किया जाएगा। ये प्रोजेक्ट पूरा होने के बाद तकरीबन तीन बिलियन लोगों तक इंटरनेट कनेक्टिविटी की पहुंच होगी। साथ ही भारत में ब्रॉडबैंड इंटरनेट की सुविधा में सुधार होगा। आइए अब जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, काली मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। काली मिट्टी नमी को लंबे समय तक बनाए रख सकती है। इसमें चूना, लौह, मैग्नीशिया और एल्यूमिना के तत्व कम मात्रा में पाए जाते हैं। फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव पदार्थों की मात्रा अधिक होती है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? केवल एक, एक और दो, दो और तीन या फिर एक, दो और तीन। दूसरा सवाल है, मेटा द्वारा शुरू किया गया टू अफ्रीका पर्ल संबंधित है इंटरनेट कनेक्टिविटी से, अफ्रीका में हीरे के खनन से, या फिर गरीबी उन्मूलन से, या फिर नस्लवाद को खत्म करने से।
आइए देखते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल पूछे गए थे और उनके सही जवाब क्या हैं। पहला, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें या किन में वेव एनर्जी के उत्पादन की संभावना है? खंबात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, मन्नार चैनल या फिर सुंदरबन। कहा गया कि कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, दो, तीन, केवल तीन, केवल दो और तीन या फिर सभी। और सही जवाब है सभी। अगला सवाल मैंने पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक सांविधिक संस्था है। अनुच्छेद सत्रह अनुसूचित जाति और जनजाति के खिलाफ होने वाले अपराधों को रोकता है। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर देना था और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी केवल एक। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आज पूछे गए सवालों का जवाब जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए। कल रात नौ बजे आपसे मुलाकात होगी फिर से। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।